यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है। इस वीडियो से संबंधित किसी भी एक्टिविटी को पूरा करने के लिए पर्याप्त सुरक्षा जानकारी और सुरक्षा निर्देशों का पालन करना अनिवार्य है।
एम्पलीफायर World चैनल में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके सामने है 250 वाट पीए एम्पलीफायर का सर्किट डायग्राम, जिसमें केवल हमने एम्पलीफायर सेक्शन को ले रखा है, जिसे कि हम ड्राइवर बोर्ड भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने रेड लाइन जो है पॉजिटिव 20 वोल्ट की लाइन है और ये नीचे ग्राउंड यानी कि माइनस की लाइन है। ये 20 वोल्ट रेगुलेटेड लाइन है जो कि अठहत्तर बीस से रेगुलेटेड आती है। आगे ये कैसे कैसे सेक्शन जुड़ेगा आप देखते जाइए। तो चलिए इनपुट स्टेज से शुरुआत करते हैं। यहाँ से हमें सिग्नल इनपुट देना है और ये 104 का कैपेसिटर होगा और ये ट्रांजिस्टर के बेस पर वोल्टेज डिवाइडर के ज़रिए हम यहाँ पर बाइसिंग वोल्टेज लेकर आ रहे हैं। देखिए निगेटिव साइड 68 के, पॉजिटिव साइड 390 के, एमीटर रेजिस्टेंस 620 ओहम और कलेक्टर पर 2.7 के। और ये फीडबैक कैपेसिटर है जो कि कलेक्टर और बेस के बीच में लगता है, ये है 102 और ट्रांजिस्टर का नंबर two S C two three eight nine है। सेम वैसे ही दूसरा ट्रांजिस्टर अब हम ड्रॉ करते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से एमीटर रेजिस्टेंस हमने लगाया, लेकिन यहाँ पर ये 68 के है और कलेक्टर पर 1 के और बेस पर वोल्टेज डिवाइडर के जरिए हमने 330 के और 68 के का रेजिस्टेंस लगा दिया है। तो ये सेक्शन बिल्कुल पहले वाले ट्रांजिस्टर के जैसा ही है और यहाँ एक फीड फीडबैक के लिए हम एक कैपेसिटर लगाते हैं। चलिए उसको भी लगा देते हैं। ट्रांजिस्टर का number two S C two three eight nine और ये फीडबैक का कैपेसिटर भी आ गया। यहाँ पर ये हंड्रेड पी एफ है। अब ये दोनों सेक्शन को जोड़ने के लिए देखिए एक सेक्शन मैं हटा देता हूँ, अगर थोड़ा रखता हूँ उसके ऊपर पेपर। ये दूसरा सेक्शन एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, केवल पावर सप्लाई से जुड़े हैं। इन दोनों को हमें जोड़ने के लिए कपलिंग कैपेसिटर लगाना होगा। अब कपलिंग कैपेसिटर कैसे लगेगा? देखिए यहाँ से सिग्नल इन होगा और एम्पलीफाई होके यहाँ से आउट होगा कलेक्टर से और दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस में जाएगा। तो हमें इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर और सेकंड ट्रांजिस्टर के बेस के बीच में एक कपलिंग कैपेसिटर लगाना है और वो कपलिंग कैपेसिटर की वैल्यू 2.2 यूएफ, आप 25 वोल्ट से लेके 63 वोल्ट तक कुछ भी ले सकते हैं। और ये सेकंड ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से फिर हमें सिग्नल एम्पलीफाई होकर आउटपुट मिल रहा है। तो यहाँ पर इस कैपेसिटर की वैल्यू है 47 यूएफ, 50 वोल्ट आप ले सकते हैं।
और ये रेड लाइन जो है ये 20 वोल्ट रेगुलेटेड पावर सप्लाई है, जो कि पावर एम्पलीफायर के 36 वोल्ट के ट्रांसफार्मर से जो सप्लाई आता है उसे अठहत्तर बीस के जरिए रेगुलेट करके यहाँ पर लाया गया है। वो आगे हम डिस्कस करेंगे कैसे उसे लाया गया है, उसका ड्राइंग बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस लगा है 1.5 के 2 वाट का, जो कि ये दोनों ट्रांजिस्टर को पावर अप करेगा। 20 वोल्ट सप्लाई इस ट्रां-, इस 1.5 के 2 वाट रेजिस्टेंस के दूसरी ओर होंगे। और इस साइड हमने एक कैपेसिटर लगाया है फिल्टर होने के लिए, इसकी वैल्यू है 220 यूएफ। आप इसे 16 वोल्ट रख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा एक तीसरा ट्रांजिस्टर और आ गया। अब ये ट्रांजिस्टर हमारा ड्राइवर ट्रांसफार्मर के प्राइमरी कॉइल को सिग्नल जनरेट करेगा। देखिए इसका नंबर है two S C four thousand seven. आप इसे थोड़ा हैवी भी लगा सकते हैं। देखिए ये फोर्टी सेवन यू एफ का आउटपुट इसके बेस में जाएगा, यानी कि इस 47 के आउटपुट से जो सिग्नल मिलेगा वो ये ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई करेगा। तो लेकिन इस ट्रांजिस्टर के बेस पर भी बाइसिंग वोल्टेज आना बहुत ज़रूरी है। तो बाइसिंग वोल्टेज के लिए देखिए निगेटिव साइड से 15 के लगा दिया और पॉजिटिव साइड से भी एक रेजिस्टेंस लगानी होगी। तो देखिए 15 के के अक्रॉस में एक 333 पी एफ लगाया है। तो ये पी एफ लगने के बाद चलिए अब आगे यहाँ पर हम पॉजिटिव लाइन से कलेक्टर और बेस के बीच में वोल्टेज लेकर आते हैं। तो यहाँ पर हमने कलेक्टर पर डायरेक्टली पॉजिटिव सप्लाई लेकर आई एक रेजिस्टेंस के थ्रू। उस रेजिस्टेंस का वैल्यू है 330 ओम हाफ वाट। अब यहाँ से 330 ओम हाफ वाट के सेकेंड साइड से, यानी कि इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से बेस के बीच में एक रेजिस्टेंस लगाएंगे। ये पॉजिटिव सप्लाई यहाँ तक आ गई है, यहाँ से ये पॉजिटिव सप्लाई यहाँ पर एक्सटेंड करनी है, बट एक 22 के का ये रेजिस्टेंस लगेगा। अब देखिए बेस पर पॉजिटिव भी आ गया और निगेटिव यहाँ से 15 के का रेजिस्टेंस भी हो गया, यानी कि बेस पे एक वोल्टेज डिवाइडर क्रिएट हो गया है और बेस पर सफिशिएंट बाइसिंग वोल्टेज मिल गया है ताकि ये ट्रांजिस्टर वर्क करे। अब यहाँ एमीटर पर रेजिस्टेंस लगाना बैलेंस था, देखिए उसे भी लगा दिया है 18 के हाफ वाट। इसका वैल्यू देखिए हाफ वाट है। जहाँ पर वाट लिखा हुआ है वो उस वाट का आप यूज़ कीजिए, और जहाँ वाटेज नहीं लिखा है रेजिस्टेंस के साथ वो क्वार्टर वाट में यूज़ करना है आपको। अब यहाँ पर ये सर्किट भी कंप्लीट हो गया, बट हमें आउटपुट मिलेगा two S C four thousand seven transistor के कलेक्टर से। तो लीजिए हमने आउटपुट के लिए यहाँ पर एक ड्राइवर ट्रांसफार्मर का प्राइमरी कॉइल ड्रॉ किया है। ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर आ गया, इसका ये प्राइमरी कॉइल है, और ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर की प्राइमरी कॉइल का एक सिरा देखिए इस साइड में हमारे सेकेंडरी आएंगे। तो देखिए इसका एक सिरा हमें डायरेक्टली इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से जोड़ना है, two S C four thousand seven के कलेक्टर से हमें जोड़ना है। तो चलिए इसे जोड़ देते हैं। तो ये जुड़ने के बाद अब दूसरा सिरा ड्राइवर स्टेज के वाइंडिंग का दूसरा सिरा हमें निगेटिव साइड से जोड़ना है, बट उसमें कैपेसिटर और एक रेजिस्टेंस लगाना है। तो रेजिस्टेंस का नंबर और कैपेसिटर का नंबर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर।
तो देखिए 100 ओम वन वाट की रेजिस्टेंस है और कैपेसिटर की वैल्यू है 47 यू एफ, सॉरी 470 यू एफ। 470 यू एफ का ये कैपेसिटर लगाना है, जो कि 25 वोल्ट की रेटिंग के आसपास होना चाहिए। तो चलिए अब यहाँ पर हम ड्राइवर ट्रांसफार्मर की प्राइमरी कॉइल तक हमने ये सर्किट क्रिएट कर लिया है। अब बारी है ड्राइवर ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी साइड। अब ये चार पिन वाला ड्राइवर ट्रांसफार्मर है। ड्राइवर ट्रांसफार्मर का एक वीडियो मैंने अपलोड किया है वाइंडिंग के बारे में, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप इस वीडियो में मैं उसका लिंक प्रोवाइड करता हूँ, आप उसे देख लीजिए। तो यहाँ पर ड्राइवर ट्रांसफार्मर की प्राइमरी कॉइल का रेजिस्टेंस 30 ओम है। तो चलिए थोड़ा ड्राइंग को और आगे कर लेते हैं, क्योंकि पूरा सेक्शन एक साथ कवर करना थोड़ा मुश्किल होगा। अब इस कॉइल में देखिए हमने एक रेजिस्टेंस, दो सीरीज में रेजिस्टेंस लगाए हैं, फिर और दो सीरीज में सेम उसी वैल्यू के रेजिस्टेंस लगाए हैं। ये 2.2 के के ऐसे चार रेजिस्टेंस इस प्रकार कनेक्शन होंगे और ये सभी चारों रेजिस्टेंस 0.5 वाट के हैं, यानी कि ये हाफ वाट के रेजिस्टेंस हैं। और आल, इसलिए यहाँ लिख देता हूँ all resistance value are 0.5 wattage, और वैल्यू तो आपके सामने है 2.2 के। और इन दोनों के सेंटर टर्मिनल को जोड़कर देखिए यहाँ पर और एक प्रीसेट 100 ओम 1 वाट का रेजिस्टेंस और एक 100 ओम की प्रीसेट लगाई है। ये प्रीसेट से हमें बाइसिंग वोल्टेज सेट करना है, यानी कि ये इसकी सेटिंग ऐसी करनी है कि जो मेन ड्राइवर ट्रांजिस्टर है उन, उनके ऊपर 1.08 वोल्ट आना चाहिए उनकी बेस के ऊपर। तो चलिए हम वो जब सर्किट को हम बनाएंगे तो उसे आगे देखेंगे। देखिए अब ये 20 वोल्ट की रेगुलेटेड लाइन को हमने यहाँ पर लाकर पॉजिटिव वोल्टेज से कनेक्ट कर दिया है, ताकि यहाँ पर biasing voltage two S C four thousand seven और two S C four thousand seven ये दो ड्राइवर ट्रांजिस्टर हैं जो कि मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर जो हमारे सैंतीस तिहत्तर को ये ड्राइव करेंगे। तो चलिए यहाँ पर और आगे हम ड्राइंग ड्रॉ करते हैं। इस ट्रांजिस्टर का एमीटर मैंने ड्रॉ किया है, इसका नंबर है। देखिए आप इसके जगह पे, ये क्या है, बहुत ओल्ड ट्रांजिस्टर है, आजकल ये नहीं मिलते हैं, तो आप इसकी जगह M J E three zero five five बिल्कुल आराम से यूज़ कर सकते हैं। M J E three zero five five ये एन पी एन ट्रांजिस्टर है। और ख़ास बात इस सर्किट का ये है कि इसमें एक भी पी एन पी ट्रांजिस्टर नहीं लगा है, सारे ट्रांजिस्टर इसमें एन पी एन ही लगे हुए हैं। तो जो भी पी ए एम्पलीफायर बनाने वाली कंपनियां हैं वो अपने सर्किट्स में मैक्सिमम 99% एन पी एन ट्रांजिस्टर का ही यूज़ करती हैं। तो देखिए यहाँ पर 15 ओम की जो ये दो कॉइल दिखाई दे रही हैं ये डायरेक्टली इस ट्रांजिस्टर के बेस में जाएंगी। तो चलिए मैं बेस से इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ये इस पहला ट्रांजिस्टर ये कनेक्ट हो गया, अब दूसरा ट्रांजिस्टर भी ऐसे कनेक्ट कर दिए। देखिए वहाँ पर क्रॉस वायर का सिंबल बनाया है जो रेड पॉजिटिव लाइन को क्रॉस कर रहा है, यानी कि वो आपस में नहीं जुड़ा है, इसीलिए क्रॉस का चिन्ह बनाया हुआ है।
अब इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर जो two S C four thousand seven है, उनके कलेक्टर पे पॉजिटिव आएगा। अब देखिए इमीटर से हमने ये दो रेजिस्टेंस ड्रॉ किया है, 47, 47 ओहम, ये क्वार्टर वाट में है। अब इस अब इसके साथ में एक और रेजिस्टेंस ड्रॉ की है, उसका नंबर लिख देते हैं 56 ओहम। अब ये 46 ओहम और 56 ओहम सीरीज में ऐसे जुड़ जाएंगे, इधर से भी जोड़ देते हैं। और इसके साथ में देखिए 100 ओहम का एक ये थर्मिस्टर लगाया है 56 ओहम के अक्रॉस में। ये रेजिस्टेंस नहीं है, ये थोड़ा आ, अलग टाइप का कंपोनेंट्स है। ये 100 ओहम की थर्मिस्टर है, जिसे 100 ओहम का एनटीसी भी कहते हैं। ये दिखने में कुछ आ, आ, अलग टाइप का दिखाई देता है और ये टेम्परेचर के ऊपर इसका रेजिस्टेंस चेंज होता है। ये इसलिए यहाँ पर लगाया है कि ताकि बाइसिंग वोल्टेज टेम्परेचर के हिसाब से बदलता रहे। तो देखिए वो पुर्जा इस प्रकार दिखाई देता है थर्मिस्टर। आपने पी एम्पलीफायर के ड्राइवर सर्किट में ऐसे बहुत सारे पुर्जे देखे होंगे, स्पेशली आहूजा या फिर अदर कंपनी के जो स्ट्रेंजर इस टाइप के पी एम्पलीफायर्स जो होते हैं उसमें ये आपको हीट सिंक के नज़दीक में लगा हुआ दिखाई देता है। अब इसका रेजिस्टेंस कैसे चेंज होता है इसको हम थोड़ा समझ लेते हैं। ये एनटीसी है, एनटीसी का मतलब जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा इसका रेजिस्टेंस कम कम होता जाएगा। तो यहाँ पर मैंने देखिए मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी की रेंज में रखा है और अभी नॉर्मल टेम्परेचर पे मेरे रूम का टेम्परेचर अब लगभग अभी 27 डिग्री सेल्सियस है, तो उस कंडीशन में इसका रेजिस्टेंस 114 ओम है। तो चलिए अब इसको थोड़ा हीटअप करते हैं। तो हीटअप करने के लिए मैंने मैच बॉक्स लिया है, थोड़ा मैच बॉक्स जला के मैं थोड़ा हीट इस थर्मिस्टर के पास हीट लेके जाऊंगा ताकि हम देख सकें कि वाकई इसका रेजिस्टेंस चेंज होता है या नहीं। तो नॉर्मली तो ये 100 ओम है और जैसे ये हीट के संपर्क में आएगा इसका रेजिस्टेंस कम होगा। देखिए ये फ्लैश फ्लेमेबल लाइट इसके सामने ले जा रहा हूँ तो देखिए ये गर्म हो रहा है, तो इसका रेजिस्टेंस 49 ओम हो गया, 50 ओम के आसपास हो गया। तो देखिए जैसे जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ता है ये रेजिस्टेंस इसका कम हो जाता है और ये मैक्सिमम 50 ओम या उससे थोड़ा 45 ओम तक ये जाता है। अब जैसे ये ठंडा हो रहा है फिर इसका रेजिस्टेंस बढ़ना शुरू हो गया। देखिए अभी इसे और, और ठंडा छू लेने से देखिए और रेजिस्टेंस बढ़ना चालू हो गया क्योंकि ये ठंडा हो रहा है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये थर्मिस्टर का फंक्शन समझ में आ गया होगा। एक्चुअली ये थर्मिस्टर करता क्या है, जैसी टेम्परेचर हीट सिंक का बढ़ता है ये निगेटिव सप्लाई बढ़ा देता है ट्रांजिस्टर के बेस पर, जिससे कि बाइसिंग वोल्टेज कम हो जाता है और ट्रांजिस्टर सेफली ऑपरेट करता है। अदरवाइज़ ये नहीं रहेगा तो क्या होगा कि ट्रांजिस्टर हीट होने के साथ साथ उसका गेन और बढ़ जाएगा और वो लगातार हीट जोन में जाके वो थर्मली रन अवे हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्या होता है कि ये ट्रांजिस्टर जो है M J three zero five five ये हीट सिंक पर माउंट होंगे और ये थर्मिस्टर जो है इस हीट सिंक के नज़दीक में रहेगी।
तो चलिए अभी हमें ये 15 ओम की कॉइल का दूसरा सिरा जोड़ना है। देखिए 33 ओम के साथ मैंने इधर कनेक्ट कर दिया है और दूसरा सिरा भी इधर कनेक्ट कर दिया है। अभी हमारा ये सर्किट इस ड्राइवर स्टेज का सेकेंड साइड का कंप्लीट हो रहा है धीरे धीरे। देखिए ये two S C four thousand seven का कलेक्टर जो है पॉजिटिव सप्लाई से डायरेक्टली जुड़ा रहेगा। यहाँ पर प्लस थर्टी सिक्स वोल्ट आना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर प्लस प्लस लिख दिया है। ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे पॉजिटिव सप्लाई से। ये ई वन लिखा है, यानी कि जो सैंतीस तिहत्तर ट्रांजिस्टर है उसके एमीटर, जैसे कि दो सेक्शन रहेंगे हमारे थ्री प्लस थ्री ट्रांजिस्टर, तो तीन ट्रांजिस्टर जो रहेंगे उसका ई वन और ये बी वन यानी कि बेस में जाएगा। और सेम दूसरे साइड के जो ट्रांजिस्टर है उसमें भी वैसे ही है, ई टू लिखा है मैंने, ये दूसरे ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर टू के एमीटर में जुड़ेगा और यहाँ पर बेस के लिए भी मैं ड्रॉ कर देता हूँ। देखिए इस यहाँ एमीटर से निकलती हुई बी टू यानी कि दूसरे ट्रांजिस्टर के बेस में यहाँ से सिग्नल फीड होंगे। हमारे ये दोनों ड्राइवर ट्रांजिस्टर ड्राइवर सर्किट पर छोटी हीट सिंक के साथ माउंट होंगे। लीजिए मैंने यहाँ लिख दिया ड्राइवर ट्रांजिस्टर ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर के हीट सिंक के साथ में हमारा ये जो थर्मिस्टर है, जिसे हमने लास्ट टाइम देखा हंड्रेड ओम का थर्मिस्टर, उसे इस हीट सिंक के साथ में या उसके नज़दीक में इसे रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए इसका ये थर्मिस्टर इस ट्रांजिस्टर के साथ में और दूसरा इसके साथ में। चलिए अब हमने ड्रॉ किया है मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर, ये है two N three seven seven three, सैंतीस तिहत्तर ट्रांजिस्टर है, जो कि टोटल छः ट्रांजिस्टर हैं। देखिए यहाँ पर मैंने ड्रॉ कर दिया है। अब इसके कनेक्शन कैसे होंगे ये ड्राइवर बोर्ड के साथ में और आउटपुट ट्रांसफार्मर के साथ कैसे कनेक्शन होंगे, चलिए उसको भी आगे देखते हैं। तो ये एमीटर है, जिधर साइड में एरो बना हुआ है ट्रांजिस्टर के, वो एमीटर होता है और ये कलेक्टर है और ये बीच में जो है वो बेस है। हालांकि मेन ट्रांजिस्टर का जो एक्चुअल ट्रांजिस्टर है उसकी माउंटिंग अलग होती है, उसमें अलग टाइप का अरेंजमेंट होता है। तो आपने देखा ही होगा ये ड्राइंग में इस प्रकार इस ट्रांजिस्टर को बनाया जाता है। तो ये एमीटर के रेजिस्टेंस आ गए। अब देखिए यहाँ पर एमीटर के रेजिस्टेंस की वैल्यू 0.25 ओम 7 वाट। देखिए वाटेज इसका काफ़ी ज़्यादा है और ये ग्रीन वाले यानी कि वायर वाउंड रेजिस्टेंस होंगे। आप इसे फ्यूजिबल मत लगाइए, आप इसे वायर वाउंड जो कि ग्रीन कलर में अवेलेबल होता है आप उसको लगाइए। देखिए यहाँ दोनों एमीटर, दोनों अलग-अलग तरीके से एमीटर यहाँ जुड़े हैं, दोनों अभी आपस में नहीं जुड़े हैं एमीटर क्योंकि इसका अरेंजमेंट अलग होता है क्लास ए बी एम्पलीफायर के हिसाब से। तो देखिए एमीटर और एमीटर हमने यहाँ पर ड्राइवर बोर्ड पर जोड़ दिया है। अब बेस जोड़ना है, तो देखिए हम तीनों ट्रांजिस्टर के बेस को आपस में जोड़ते हुए बी वन पे लाएंगे और सेम वैसा ही नीचे साइड में बी टू पे लाएंगे। तो देखिए मैंने तीनों ट्रांजिस्टर के बेस को जोड़कर बी टू पर लेके गया और सेम वैसा ही यहाँ पर तीनों ट्रांजिस्टर को बेस को जोड़कर बी वन पर जोड़ दिया है।
अब देखिए इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को, देखिए ये बी वन पे जुड़ गया हमारा, और ये इसी प्रकार से तीनों ट्रांजिस्टर के कलेक्टर आपस में पॉजिटिव सप्लाई से जुड़ेंगे। देखिए यहाँ से ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव, ये दोनों पॉजिटिव एक ही है क्योंकि इसमें कुछ अलग-अलग तो है नहीं। तो ये प्लस थर्टी सिक्स वोल्ट और ये भी प्लस थर्टी सिक्स वोल्ट से जुड़ेगा। तो यहाँ पर हम आगे उनको एक लिंक के ज़रिए इसे जोड़ेंगे। तो देखिए ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव, इनके बीच में हमें इन दोनों को जोड़ना है क्योंकि ये दोनों अलग-अलग नहीं है। ड्राइंग में कोई कॉम्प्लेक्सिटी ना हो, कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, इसीलिए इसे अलग-अलग मैंने दिखाया है। लेकिन हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक एक वायर जोड़ देना है। ये लीजिए, मैंने उस वायर को जोड़ दिया है। यहाँ से पॉजिटिव से होती हुई ये सारे क्रॉस वायर है, आपस में कहीं नहीं जुड़ा है, और ये लास्ट पॉजिटिव पे ये मैंने जोड़ दिया है। और इस पॉजिटिव पर हमें 36 वोल्ट डीसी सप्लाई देनी है, जो कि ट्रांसफार्मर के बाद रेक्टिफायर फिल्टर से होकर मिलेगी। और ये जो है रेड कलर का, ये 20 वोल्ट रेगुलेटेड सप्लाई, ये 20 वोल्ट रेगुलेटेड पावर सप्लाई ये प्लस 36 वोल्ट वाली लाइन से ही गई है, बट बीच में एक रेगुलेटिंग आईसी अठहत्तर बीस लगेगी। 20 वोल्ट रेगुलेशन पावर सप्लाई कहाँ कहाँ यूज़ हुई है, एक नज़दीक से एक लुक ले लेते हैं। देखिए ड्राइवर ट्रांसफार्मर के यहाँ पर सेकेंडरी साइड में लगा हुआ है, और यहीं से देखिए आगे एक 1.5 के रेजिस्टेंस से ये आगे में जो इनपुट ट्रांजिस्टर है उनको ये सप्लाई फीड हो रही है। तो देखिए ये रेगुलेशन इसलिए ज़रूरी है कि हमारा ये एम्पलीफायर कभी-कभी बैटरी पर ऑपरेट होता है, जो कि 24 वोल्ट डीसी होता है और एसी पे 36 वोल्ट डीसी होता है, बट हमारा बायसिंग वोल्टेज डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, इसीलिए इस आईसी का यूज़ किया है। हम 24 वोल्ट पे भी ऑपरेट करेंगे तो यहाँ पर हमारी 20 वोल्ट रेगुलेशन लाइन पे हमें फिक्स 20 वोल्ट ही मिलेगा, और 36 वोल्ट पे ऑपरेट करने से भी यहाँ पर फिक्स 20 वोल्ट ही मिलेंगे। तो देखिए ये इस आईसी का अरेंजमेंट ऐसा है, पिन नंबर 1 पर 36 वोल्ट इनपुट करना है और पिन नंबर 2 जो हमारा है ये ग्राउंड रहेगा, यानी कि माइनस से जुड़ेगा, और ये पिन नंबर 3 से हमें रेगुलेटेड पावर सप्लाई आउट होगी। देखिए यहाँ कनेक्शन कर दिया है और ये पिन नंबर 3 को हमें इस 20 वोल्ट रेगुलेशन पावर सप्लाई से कनेक्ट करना है। आप इस अठहत्तर बीस आईसी के पिन नंबर 3 पर एक कैपेसिटर भी लगा सकते हैं, हज़ार यू एफ पच्चीस वोल्ट, जिससे कि इसका रेगुलेशन बेहतर होगा, जिसे मैंने अभी ड्रॉ नहीं किया है, मैंने उसे लास्ट में दिखाया है। तो चलिए मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर के पास आते हैं। देखिए यहाँ पर 10 एम्पियर का फ्यूज़ मैंने ड्रॉ किया है और 10 एम्पियर के फ्यूज़ के इस ओर हमारी प्लस थर्टी सिक्स वोल्ट की सप्लाई आएगी। देखिए यहाँ पर हमें सप्लाई देना है और फ्यूज़ के बाद में ये से हमें मेन ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से जोड़ना है। तो देखिए मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर plus thirty six volt DC supply हमारा आ चुका है। और इसी के साथ में ही ड्राइवर ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर भी ये plus thirty six volt DC मिल रहा है। तो देखिए यहाँ से हमें plus thirty six volt DC दिया और ये टेन एम्पियर फ्यूज़ के बाद इधर में आ गया सप्लाई, और यही सप्लाई ये यहाँ पर जाने के बाद रेगुलेट होकर ट्वेंटी वोल्ट हमारा उस जो ड्राइवर सेक्शन है वहाँ चला गया। देखिए अठहत्तर बीस अगर ख़राब हो जाता है तो आपका पूरा एम्पलीफायर म्यूट हो जाएगा, बिल्कुल काम नहीं करेगा। तो देखिए अब यहाँ पर हम बना देते हैं साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर। तो देखिए इसमें चार ओम, आठ ओम और ये कॉमन बना रखा है। ये कॉमन सेवेंटी वोल्ट, हंड्रेड वोल्ट की लाइन और ये प्राइमरी साइड। ट्रांसफार्मर वाइंडिंग का भी डेटा मैंने एक वीडियो में बना रखा है, आप चाहें तो उसका लिंक इस वीडियो में आपको मिल जाएगा, आप ट्रांसफार्मर वाइंडिंग का डेटा वहाँ से हासिल कर सकते हैं। तो देखिए इसके कनेक्शन किस प्रकार हो रहे हैं। तो ट्रांसफार्मर के दोनों साइड के हिस्से देखिए, एक एमीटर वन से जुड़ा है, दूसरा एमीटर टू से जुड़ा है। और इस ट्रांसफार्मर के प्राइमरी का जो सेंटर टैप है वो निगेटिव यानी माइनस से जोड़ना है। ये माइनस को जोड़ते ही ये ट्रांसफार्मर इस प्राइमरी सेक्शन कंप्लीट हो गया। अब देखिए सेकेंडरी साइड में हमें आउटपुट मिलेगा चार ओम और आठ ओम और ये कॉमन टर्मिनल। तो लेकिन यहाँ पर एक चीज़ की कमी रह गई है, वो है फीडबैक। क्या होता है कि क्लास बी एम्पलीफायर में डिस्टॉर्शन लेवल ज़्यादा होता है और फीडबैक उसमें बहुत ज़रूरी है। फीडबैक के वजह से इसका डिस्टॉर्शन लेवल काफ़ी कम हो जाता है। और इसके साथ साथ एक ज़रूरी चीज़ ये है कि सेकेंडरी के आउटपुट में जो साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर है उसके सेकेंडरी साइड में जहाँ स्पीकर कनेक्ट होते हैं वहाँ पर एक लोड रेजिस्टेंस लगाना ज़रूरी है। देखिए वन के फाइव वाट की एक लोड रेजिस्टेंस हमने लगा रखी है। वो इसलिए ज़रूरी है कि अगर कभी हमने स्पीकर नहीं लगा रखा है और एम्पलीफायर का वॉल्यूम फुल कंडीशन में है तो ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी साइड कोई हाई वोल्ट जनरेट नहीं होना चाहिए। तो देखिए एक लुक लेते हैं पूरे एम्पलीफायर के कंप्लीट सर्किट पर और हमें जो फीडबैक सप्लाई देनी है, देखिए फीडबैक कहाँ से कहाँ कनेक्ट करना है वो देख लेते हैं। हमें फीडबैक जोड़ना है ई टू, इमीटर टू से हमें एक पॉइंट उठाना है, इमीटर टू से हम एक वायर उठाएंगे और एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर के जरिए सेकेंड ट्रांजिस्टर, चलिए उस सेकेंड ट्रांजिस्टर को भी देख लेते हैं। यहाँ मैंने ड्रॉ कर दिया है 0.5 वाट 15 के रेजिस्टेंस और उसके अक्रॉस 100 पी एफ, इसके जरिए हमें फीडबैक देना है। इसको समझने के लिए मैंने ये रेजिस्टेंस और कंपोनेंट्स अलग से ड्रॉ किए हैं क्योंकि ये थोड़ा अलग ही, अगर इसके इसी ड्राइंग में मैं इंक्लूड करता तो थोड़ा कंफ्यूजन होती और ड्राइंग थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड होती। तो देखिए हम इसका फीडबैक कहाँ से लेंगे। तो ये रहा ट्रांजिस्टर two S C two three eight nine. देखिए two S C two three eight nine के एमीटर से हमें कनेक्ट करना है, ये यहाँ से हम जोड़ेंगे एमीटर से। चलिए मैं इसे कनेक्ट कर दिया है और ये कनेक्ट होने के बाद में अब इस कंपोनेंट्स का, इस रेजिस्टेंस का दूसरा सिरा हमें ई टू पर लेके जाना है। तो चलिए इसे ई टू तक मैं ड्रॉ कर लेता हूँ।
ये ड्रॉ किया मैंने और ये ले जाकर मैंने उसे E2 पर जोड़ दिया। तो देखिए अब हमारा यहाँ पर फीडबैक भी कंप्लीट हो गया है, यहाँ से ये होते हुए। और जहाँ पर वायर आपस में चिपका नहीं है वहाँ पर मैंने क्रॉस वायर का सिंबल लगा रखा है ताकि किसी भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो ये हमारा फीडबैक सर्किट कंप्लीट हो गया है। अब इस ड्राइंग का पूरा मैं टॉप से लुक लेता हूँ। देखिए थोड़ा दूर से मैं शूट करता हूँ इस पूरी ड्राइंग को क्योंकि पेपर काफ़ी बड़ा हो गया है और ड्राइंग की क्लियरिटी के लिए मैंने इसे इस तरीके से बनाया है। तो देखिए यहाँ से शुरू करते हैं इनपुट स्टेज से देखते हुए। इनपुट स्टेज के देखिए ये दो ट्रांजिस्टर इनपुट स्टेज में और एक हमारा ड्राइवर ट्रांजिस्टर जो कि ड्राइवर ट्रांसफार्मर को ऑपरेट करेगा। ड्राइवर ट्रांसफार्मर के बाद में दो मेन ट्रांजिस्टर जो कि ड्राइवर ट्रांजिस्टर कहला रहे हैं, जो कि two N three seven seven three इस ट्रांजिस्टर के पूरे कंप्लीट आउटपुट सेक्शन को ये ऑपरेट करेंगे। और ये हमारा आउटपुट सेक्शन और आउटपुट सेक्शन में एमीटर रेजिस्टेंस और ये लास्ट में साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर। तो इस प्रकार ये सर्किट अभी मैंने एम्पलीफायर का ये कंप्लीट कर दिया है। अब इसमें एक चीज़ और छूटी है कि कॉमन टर्मिनल को हमेशा माइनस से जोड़ा जाता है। साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर का कॉमन टर्मिनल निगेटिव से जोड़ना बाकी रह गया था, जिसे कि मैंने यहाँ पर निगेटिव से जोड़ने का सिंबल ड्रॉ कर दिया है। तो फ्रेंड्स ये सर्किट यहाँ पर पूरा कंप्लीट होता है। ये केवल पीए एम्पलीफायर का जो ड्राइवर आउटपुट स्टेज सर्किट होता है, ये मैंने यहाँ पर मेन आउटपुट ट्रांजिस्टर के साथ कनेक्ट करके दिखाया है। देखिए यहाँ पर ये माइनस है और जहाँ जहाँ माइनस के सिंबल है वो आपस में जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों मुझे आपका फीडबैक चाहिए। अच्छा, यहाँ एक चीज़ मैं और भूल रहा हूँ, जो अठहत्तर बीस है उसका जो पिन नंबर तीन से रेगुलेटेड आउटपुट मिल रहा है वहाँ पर एक कैपेसिटर लगाना ज़रूरी है। देखिए पिन नंबर टू निगेटिव से जुड़ा है, वन पर इनकमिंग है और पिन नंबर तीन से जो हमें रेगुलेटेड आउटपुट मिल रहा है वहाँ पर हमें एक कैपेसिटर लगाना है। तो देखिए ये कैपेसिटर का सिंबल मैंने बना दिया और उसका कैपेसिटर का दूसरा सिरा माइनस से जोड़ा है और ये कैपेसिटर के वैल्यू एक हज़ार U F twenty five volt ये मैंने लिख दी है यहाँ पर। तो दोस्तों आपको ये सर्किट स्टडी कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।